यह फुल स्टेट है पंजाब हमारा राज्यपाल हमें बजड शेशन बुलाने की इजाज़त नहीं दे रहा था हमें सुप्रीम कोड आना पड़ा जी बजड शेशन बुलाने दो सुप्रीम कोड ने कहा बजड शेशन होगा इजाज़त दो बजड शेशन के पहले चार-पांच देन पहले मंत्री मंडल की मीटिंग होती है जो सरकार की प्राप्तियां होती हैं लब्दियां होती हैं वो लिखकर गुवर्नर को दी जाती है कि मेरी सरकार ने ये किया मेरी सरकार ने ये किया तो उसने कहा हाउस में आके कहता हम इसमें मेरी सरकार नहीं कहूंगा मैंने कर दोबारा इसमें मंत्री मंडल दोबारा पास किया हुआ भाशन ए और जुए टो रीडिट वर्ड वाई वर्ड बोला भाईसा थिर आपके मुख्मंत्री है उन्होंने आपके ऊपर रोज लगाया कहते हैं कि जो राजपार है हमें काम नहीं करने दे रहे कर राम जिला मैदान में कड़े होगे उन्होंने ये बात के लिए अब ऐसा है कौन किसको नहीं करने देता मेरे दर्शी ठीक है एक जवाब नहीं कॉंस्टिट्यूशन के खिलाब कर रहे हैं वो Supreme Court में क्या decision हुआ आपको मालूम है Supreme Court ने बोला कि it is 101% obligatory on the chief minister he has to give reply जो भी governor पूछेंगे वो document भी देना पड़ेगा reply देना पड़ेगा एक clear word में है है ना नहीं तो मेरे से ले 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 ना judgment की copy सुने है सुने है तो पहले तो इनकी बात्चित कर देता हूँ अब मेरे पे भी थोड़ी सी डांट पड़ी है मैं चिपाता का हूँ उसमें ये बोला है कि अच्छा ये मैंने लेटर का पूछा कि लेटर का जवाब दो तो मानने मुख्यमंत्री जी ने क्या जवाब दिया था उन्होंने जवाब ये दिया था कि गवर्नर आप अपना धंदा करो मैं साड़े तीन करोड लोगों को रिप्रेजेंट करता हूँ आपकी बात का कोई जवाब आप नहीं देता क्यों उसके जवाब में सुप्रिम कोड ने बोला कि जवाब देना पड़ेगा अभी तक नहीं आया दूसरा ये भी बोला है गवर्नर इनके बराबरी क्यों करना कि तो इसलिए राम लिला में जो भी बोले उसका जवाब मैं कैसे दूंकियों कि सुप्रिम कोड ने बोला है कि बराबरी मत करो सब्सक्राइब करो यूट्यूब ते सच कहूं पंजाबी चैनल इजनाल ही बैल आइकन दब के पाउल लेटस्ट अपडेट सब तो पहला